C I E T N C E R T द्वारा प्रस्तुत है Kaksha-7 की गणित की पाठ्यपुस्तक का ध्वनि पाठ। Adhyay-5, Rekha एवं Kon, पृष्ठ 112, 5.2.5। Shirshbhimukh kon. दो पेंसिल लीजिए और उन्हें मध्य में रबड़ बैंड की सहायता से एक दूसरे के साथ बांध दीजिए, जैसा कि आकृति 5.14 में दर्शाया गया है। आकृति 5.14। इस आकृति में दो पेंसिल के माध्यम से चार कोण, कोण 1, कोण 2, कोण 3 और कोण 4 दर्शाया गया है। इस प्रकार निर्मित चार कोणों, कोण 1, कोण 2, कोण 3 एवं कोण 4 को देखिए। कोण 1 कोण 3 के शीर्षाभिमुख है और कोण 4 कोण 2 के शीर्षाभिमुख है। कोण 1 एवं कोण 3 को हम शीर्षाभिमुख कोणों यानी वर्टिकली ऑपोजिट एंगल्स का एक युग्म कहते हैं। क्या आप शीर्षाभिमुख कोणों के अन्य युग्म का नाम दे सकते हैं? क्या कोण 1 कोण 3 के बराबर दिखाई देता है? क्या कोण 2 कोण 4 के बराबर दिखाई देता है? इसको सत्यापित करने से पहले आइए हम शीर्षाभिमुख कोणों के लिए वास्तविक जीवन से कुछ उदाहरण देखते हैं। आकृति 5.15। यहाँ तीन अलग-अलग वस्तुएं दिखाई गई हैं। एक कपड़ों को प्रेस करने की मेज, दूसरी एक कैंची और तीसरी एक स्टैंड दी गई है। इन्हें कीजिए। किसी एक बिंदु पर प्रतिच्छेदित करती हुई दो रेखाएं L और M खींचिए। अब आप कोण 1, कोण 2, कोण 3 एवं कोण 4 अंकित कर सकते हैं, जैसा कि आकृति 5.16 में दर्शाया गया है। एक पारदर्शी कागज के ऊपर इस आकृति की एक अनुरेख प्रतिलिपि लीजिए। उसको मूल प्रति के ऊपर इस प्रकार रखिए ताकि कोण 1 अपनी प्रतिलिपि को ढक ले, कोण 2 अपनी प्रतिलिपि को ढक ले, इत्यादि।
प्रतिच्छेदन बिंदु पर एक पिन लगाइए। प्रतिलिपि को 180 डिग्री से घुमाइए। क्या रेखाएँ फिर से संपाती हो जाती हैं? पृष्ठ 113। यहाँ नजर आ रहा है कि पहली आकृति को घुमाकर दूसरी आकृति को प्राप्त किया जा सकता है। आप पाते हैं कि कोण ए एवं कोण 3 ने अपनी स्थितियां परस्पर बदल ली हैं। यह सब रेखाओं की स्थिति को बदले बिना किया गया है। इस प्रकार कोण ए बराबर कोण 3 एवं कोण 2 बराबर कोण 4। हम इस निष्कर्ष पर पहुंचते हैं कि यदि दो रेखाएं एक दूसरे को प्रतिच्छेद करती हैं तो इस प्रकार बने Shirshbhimukh kon समान होते हैं। आइए ज्यामिति का उपयोग करते हुए इसे सिद्ध करने का प्रयास करते हैं। आइए दो रेखाएं L और M लेते हैं। आकृति 5.17। आकृति 5.17। इस आकृति में रेखाएं L और M एक दूसरे को बिंदु O पर काट रही हैं, जिससे चार कोण, कोण 1, कोण 2, कोण 3 एवं कोण 4 निर्मित होते हैं। हम इस परिणाम पर तर्कसंगत युक्ति से निम्नलिखित प्रकार से पहुंच सकते हैं। मान लीजिए L एवं M दो रेखाएं हैं जो एक दूसरे को O पर प्रतिच्छेद करती हैं और इस प्रकार कोण 1, कोण 2, कोण 3 एवं कोण 4 निर्मित करती हैं। हम सिद्ध करना चाहते हैं कि कोण A बराबर कोण 3 एवं कोण 2 बराबर कोण 4। अब कोण 1 बराबर 180 डिग्री घटा कोण 2। कोण 1 एवं कोण 2 Raikhik yugma बनाते हैं, इसलिए कोण 1 जमा कोण 2 बराबर 180 डिग्री। 1। इसी प्रकार कोण 3 बराबर 180 डिग्री घटा कोण 2। कोण 2 कोण 3 Raikhik yugma बनाते हैं, इसलिए कोण 2 जमा कोण 3 बराबर 180 डिग्री। तो इसलिए कोण एक बराबर कोण तीन, एक और दो से। इसी प्रकार हम सिद्ध कर सकते हैं कि कोण दो बराबर कोण चार। प्रयास कीजिए। प्रयास कीजिए। एक, दी हुई आकृति में यदि कोण ए बराबर 30 डिग्री तो कोण दो एवं कोण तीन ज्ञात कीजिए। यहाँ दो रेखाएँ एक दूसरे को परस्पर काट रही हैं। इससे तीन कोण बने, कोण एक, कोण दो एवं कोण तीन। दो, अपने आसपास से शीर्षाभिमुख कोणों का एक उदाहरण दीजिए। उदाहरण एक, आकृति पाँच दशमलव एक आठ में निम्नलिखित की पहचान कीजिए। एक, आसन्न कोणों के पाँच युग्म। दो, तीन Raikhik yugma. तीन, शीर्षाभिमुख कोणों के दो युग्म। आकृति पाँच दशमलव एक आठ। इस आकृति में कई कोण एक बिंदु ओ पर स्थित हैं। हल। एक, आसन्न कोणों के पाँच युग्म हैं। कोण ए ओ ई, कोण ई ओ सी, कोण ई ओ सी, कोण सी ओ बी, कोण ए ओ सी, कोण सी ओ बी, कोण सी ओ बी, कोण बी ओ डी, कोण ई ओ बी, कोण बी ओ डी। पृष्ठ एक सौ चौदह। दो, Raikhik yugma हैं कोण ए ओ ई, कोण ई ओ बी, कोण ए ओ सी, कोण सी ओ बी, कोण सी ओ बी, कोण बी ओ डी। तीन, शीर्षाभिमुख कोण हैं कोण सी ओ बी, कोण ए ओ डी, कोण ए ओ सी, कोण बी ओ डी। प्रश्नावली पाँच दशमलव एक। एक, निम्नलिखित कोणों में से प्रत्येक का पूरक ज्ञात कीजिए। यहाँ तीन अलग-अलग कोण दिए गए हैं। एक, बीस डिग्री का कोण, दो, तिरसठ डिग्री का कोण, तीन, सत्तावन डिग्री का कोण। दो, निम्नलिखित कोणों में से प्रत्येक का संपूरक ज्ञात कीजिए। यहाँ तीन अलग-अलग कोण दिए गए हैं। एक, 105 डिग्री का कोण, दो, सत्तासी डिग्री का कोण, तीन, एक सौ चौवन डिग्री का कोण।
तीन, कोणों के निम्नलिखित युग्मों में से पूरक एवं संपूरक युग्मों की पृथक पृथक पहचान कीजिए। एक, पैंसठ डिग्री एक सौ पंद्रह डिग्री। दो, तिरसठ डिग्री सत्ताईस डिग्री। तीन, एक सौ बारह डिग्री अड़सठ डिग्री। चार, एक सौ तीस डिग्री पचास डिग्री। पाँच, पैंतालीस डिग्री पैंतालीस डिग्री। छः, अस्सी डिग्री दस डिग्री। चार, ऐसा कोण ज्ञात कीजिए जो अपने पूरक के समान हो। पाँच, ऐसा कोण ज्ञात कीजिए जो अपने संपूरक के समान हो। छः, दी हुई आकृति में कोण एक एवं कोण दो संपूरक कोण हैं। यदि कोण एक में कमी की जाती है तो कोण दो में क्या परिवर्तन होगा ताकि दोनों कोण फिर भी संपूरक ही रहें। इस प्रश्न के साथ एक आकृति दी हुई है जिसमें कोण एक और कोण दो दर्शाया गया है। सात, क्या दो ऐसे कोण संपूरक हो सकते हैं यदि उनमें से दोनों एक Nyun Kon हैं, दो Adhik kon हैं, तीन Samkon हैं। आठ, एक कोण 45 डिग्री से बड़ा है, क्या इसका Poorak kon 45 डिग्री से बड़ा है अथवा 45 डिग्री के बराबर है अथवा 45 डिग्री से छोटा है? नौ, संलग्न आकृति में एक, क्या कोण एक कोण दो का आसन्न है? दो, क्या कोण AOC कोण AOE का आसन्न है? तीन, क्या कोण COE एवं कोण EOD Raikhik yugma बनाते हैं? चार, क्या कोण BOD एवं कोण DOA संपूरक हैं? पाँच, क्या कोण A का Shirshbhimukh kon कोण चार है? छह, कोण पाँच का Shirshbhimukh kon क्या है? यहाँ एक आकृति दी हुई है जिसमें कई कोण एक बिंदु पर स्थित हैं। पृष्ठ 115 है।
दस। पहचानिए कि कोणों के कौन से युग्म एक Shirshbhimukh kon हैं, दो Raikhik yugma हैं। यहाँ एक आकृति दी गई है जिसमें पाँच कोण, कोण एक, कोण दो, कोण तीन, कोण चार एवं कोण पाँच एक बिंदु पर स्थित हैं। ग्यारह। निम्नलिखित आकृति में क्या कोण एक कोण दो का आसन्न है? कारण लिखिए। यहाँ एक आकृति दी गई है जिसमें अंग्रेजी अक्षर Z दर्शाया है। बारह। निम्नलिखित में से प्रत्येक में कोण X, Y एवं Z के मान ज्ञात कीजिए। यहाँ दो आकृतियाँ दी गई हैं। तेरह। रिक्त स्थानों की पूर्ति कीजिए। एक, यदि दो कोण पूरक हैं तो उनके मापों का योग डैश है। दो, यदि दो कोण संपूरक हैं तो उनके मापों का योग डैश है। तीन, Raikhik yugma बनाने वाले दो कोण डैश होते हैं। चार, यदि दो आसन्न कोण संपूरक हैं तो वे डैश बनाते हैं। पाँच, यदि दो रेखाएँ एक दूसरे को एक बिंदु पर प्रतिच्छेद करती हैं तो Shirshbhimukh kon हमेशा डैश होते हैं। छह, यदि दो रेखाएँ एक दूसरे को एक बिंदु पर प्रतिच्छेद करती हैं और यदि शीर्षाभिमुख कोणों का एक युग्म Nyun Kon है तो शीर्षाभिमुख कोणों का दूसरा युग्म डैश है। चौदह। संलग्न आकृति में निम्नलिखित कोण युग्मों को नाम दीजिए। एक, शीर्षाभिमुख Adhik kon. दो, आसन्न Poorak kon. तीन, समान Sampoorak kon. चार, असमान Sampoorak kon. पाँच, आसन्न कोण जो Raikhik yugma नहीं बनाते हैं। इस प्रश्न के साथ एक आकृति दी गई है जिसमें कई कोण एक बिंदु O पर स्थित हैं।
पृष्ठ 116। पाँच दशमलव तीन Rekha युग्म। पाँच दशमलव तीन दशमलव एक Pratichedi Rekhayein. आकृति पाँच दशमलव एक नौ। यहाँ वास्तविक जीवन के तीन उदाहरण दिए गए हैं। स्टैंड पर रखा हुआ श्याम पट, रेखाखंडों द्वारा निर्मित अक्षर वाई और एक खिड़की का जालीदार दरवाजा। इन सभी में उभयनिष्ठ क्या हैं? ये प्रतिच्छेदी रेखाओं यानी इंटरसेक्टिंग लाइंस के उदाहरण हैं। आकृति पाँच दशमलव एक नौ। दो रेखाएँ एल और एम प्रतिच्छेद करती हैं यदि उनमें एक बिंदु उभयनिष्ठ है। यह उभयनिष्ठ बिंदु उनका प्रतिच्छेद बिंदु कहलाता है। सोचिए, चर्चा कीजिए एवं लिखिए। आकृति पाँच दशमलव दो शून्य। यहाँ एक त्रिभुज BCE दिया गया है। बिंदु C से Rekha AC Rekha BE को बिंदु P पे प्रतिच्छेद कर रही है। आकृति पाँच दशमलव दो शून्य में AC और BE P पर प्रतिच्छेद करती हैं। AC और BC C पर प्रतिच्छेद करती हैं। AC और EC C पर प्रतिच्छेद करती हैं। प्रतिच्छेदी रेखाखंडों के दस अन्य युग्म ज्ञात करने का प्रयास कीजिए। क्या दो रेखाएँ अथवा रेखाखंड आवश्यक रूप से प्रतिच्छेद करने चाहिए? क्या आप इस आकृति में दो रेखाखंडों के युग्म ज्ञात कर सकते हैं जो प्रतिच्छेदी नहीं हैं? क्या दो रेखाएँ एक से ज्यादा बिंदुओं पर प्रतिच्छेद कर सकती हैं? इसके बारे में विचार कीजिए। प्रयास कीजिए। एक, अपने आसपास के परिवेश से ऐसे उदाहरण ज्ञात कीजिए जहाँ रेखाएँ Samkon पर प्रतिच्छेद करती हैं। दो, एक समबाहु त्रिभुज के शीर्षों पर प्रतिच्छेदी रेखाओं द्वारा निर्मित कोणों के माप ज्ञात कीजिए। तीन, एक आयत खींचिए और प्रतिच्छेदी रेखाओं द्वारा निर्मित चार शीर्षों के कोणों के माप ज्ञात कीजिए।
चार, यदि दो रेखाएँ एक दूसरे को प्रतिच्छेद करती हैं तो क्या वे हमेशा एक दूसरे को Samkon पर प्रतिच्छेद करती हैं? पाँच दशमलव तीन दशमलव दो तिर्यक छेदी Rekha. शायद आपने दो अथवा अधिक सड़कों को पार करते हुए एक सड़क देखी होगी अथवा कई अन्य रेल पटरियों को पार करते हुए एक रेल पटरी देखी होगी। इनसे तिर्यक छेदी Rekha या तिर्यक Rekha यानी ट्रांसवर्सल का अनुभव प्राप्त होता है। आकृति पाँच दशमलव दो एक, पृष्ठ एक सौ सत्रह है। आकृति पाँच दशमलव दो एक। यहाँ दो आकृतियाँ दी गई हैं जो कि तिर्यक छेदी Rekha को दर्शाती हैं। एक ऐसी Rekha जो दो अथवा अधिक रेखाओं को भिन्न बिंदुओं पर प्रतिच्छेद करती है, तिर्यक छेदी Rekha यानी ट्रांसवर्सल कहलाती है। आकृति पाँच दशमलव दो दो में P रेखाएँ L और M की तिर्यक छेदी Rekha है। आकृति पाँच दशमलव दो दो यह आकृति भी तिर्यक छेदी Rekha को दर्शाती है। आकृति पाँच दशमलव दो तीन में P एक तिर्यक छेदी Rekha नहीं है, तथापि यह रेखाएँ L और M को काटती है। क्या आप बता सकते हैं क्यों? आकृति पाँच दशमलव दो तीन यह आकृति तिर्यक छेदी Rekha को नहीं दर्शाती है। प्रयास कीजिए। एक, मान लीजिए दो रेखाएँ दी हुई हैं। इन रेखाओं के लिए आप कितनी तिर्यक छेदी रेखाएँ खींच सकते हैं? दो, यदि एक Rekha तीन रेखाओं की तिर्यक छेदी Rekha है तो बताइए कितने प्रतिच्छेदन बिंदु हैं? तीन, अपने आसपास कुछ तिर्यक छेदी रेखाएँ ढूँढने का प्रयास कीजिए। अभी आप सुन रहे थे Kaksha-7 की Ganit की ध्वनि पाठ्यपुस्तक। कार्यक्रम समन्वयक डॉक्टर राजेश कुमार निमेश, वाचन स्वर गौरव मारवा, तकनीकी समन्वयक बटिलैंग लिंगडो, तकनीकी सहायक विकास सांगवान, निर्माण सहयोग सौम्या मलिक।
निर्देशन व निर्माण विमलेश चौधरी तथा प्रस्तुति C I E T N C E R T, New Delhi, Bharat.